एक जो राम भद्राचार्य जी ने बोला है, हमें और नीच इस तरह के हमारे जो है समाज को इस तरह बोला गया है। तो हम पार्लियामेंट स्ट्रीट थाने में गए और वहाँ पे हमने एसएचओ के सामने अपनी तहरीर जाकर रख दी। तो उन्होंने हमारी तहरीर को लेने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि ये जो है जहाँ आपकी भावना आपकी जो आहत हुई है, आप वहीं जाकर के ये एप्लीकेशन दीजिए, कंप्लेंट करिए।
कंप्लेन कीजिए। हाँ।
तो बताइए ऐसी स्थिति में हम कहाँ जाएं? जब हमें थाने से न्याय नहीं मिलेगा, पुलिस से न्याय नहीं मिलेगा, तो हम कहाँ जाएं? यहाँ पे भारत में जो है ना न्याय की उम्मीद बहुत कम रह गई है।
ये मनुवादी व्यवस्था वाले लोग हैं, संघी मानसिकता वाले, संघी मानसिकता का वो मठाधीश है और जो मोदी कहते हैं वही करता है। ये तो अंधा, इस जन्म में तो अंधा ही करे, ईश्वर ने दंड दिया है, इसको नहीं दिखाई दे रहा है, धर्म की आड़ में छुप करके अगले जन्म में कुकुर पैदा होगा, कुकुर से इस वक्त पुलिस भयभीत है। तो जान लीजिए कि भाजपा और आरएसएस अपराधियों का गिरोह है।
नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI। आपने जिस तरीके से पिछले दिनों देखा किस तरीके से राम भद्राचार्य ने एक अपमानजनक बात कही, राम को नहीं भजने वाले को नीच बताया, जाति सूचक शब्द कहे और उसके बाद भी कोई एक्शन नहीं लिया गया। भावनाएं आहत हुई समाज की, लेकिन उसके बाद भी किसी ने कुछ नहीं कहा और जब किसी ने एक्शन लिया तो उल्टा उन्हें डांट फटकार कर निकाल दिया गया। पार्लियामेंट्री थाने पर कुछ लोग गए थे कंप्लेन दर्ज करवाने, एफआईआर दर्ज करवाने, लेकिन उन्हें वहां से एसएचओ ने भगा दिया। इसी बात पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है जयप्रकाश CHATURVEDI जी। क्या हुआ था वहां पर, क्या कहा गया आपके साथ?
दरअसल क्या था कि अतर सिंह जी गए थे, ये राम भद्राचार्य है, संघी मठाधीश।
हम्म। हम्म। हम्म।
दरअसल संघी मठाधीशों की और संघियों की से इस वक्त पुलिस भयभीत है, खुद भयभीत है।
हम्म। हम्म।
ये सच्चो क्या करें, उनकी नौकरी चली जाएगी भाई।
हम्म।
चूंकि दिल्ली पुलिस गृह मंत्रालय भारत सरकार के अधीन आती है, कल बेचारे सस्पेंड हो जाएं, पकी पकाई सर्विस से बेकार हो जाएगी, रेड एंट्री हो जाएगी।
हम्म। तो ऊपर से ऑर्डर है।
उन्होंने हाथ जोड़ा, उन्होंने हाथ जोड़ा, कहा कि हे अतर सिंह जी, मुझ पे रहम खाइए, किसी और थाने में चले जाइए।
हम्म। हम्म। हम्म।
दरोगा जी ने कहा, कहा आप जान रहे हैं कि इस वक्त का माहौल क्या है।
हम्म। हम्म।
वो नरेंद्र मोदी के बड़े करीबी हैं राम भद्राचार्य, उनके खिलाफ अगर मैं कार्रवाई करता हूं तो मेरी नौकरी चली जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस वक्त देख रहे हैं कि क्या माहौल इस देश में किस तरह का पाप हो रहा है कि अर्धनिर्मित मंदिर में ईश्वर की प्राण प्रतिष्ठा ये सब कर रहे हैं। ये असताई हो गए हैं, ये व्यभिचारी हो गए हैं। तमाम राजनीतिक दलों ने चारों धर्मगुरु जगत गुरु शंकराचार्य का सनातन धर्म के सबसे सुप्रीमो जगत गुरु शंकराचार्य को ही माना जाता है।
हम्म। हम्म।
हमारे वहाँ विधि विधान से, वेद शास्त्रों के अनुसार शुभ मुहूर्त में कोई भी शुभ कार्य किया जाता है। हमारे वहाँ अगर मकान भी बनती है तो उसमें जब तक मकान पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हो जाती, बन नहीं जाती है, रंग रोगन नहीं हो जाता है, तब तक गृह प्रवेश नहीं होता, उसमें भोजन नहीं बनता।
अरे सारे शंकराचार्य पॉलिटिक्स करने पर उतारू हो चुके हैं, उन्हें पसंद नहीं आ रहा कि एक ओबीसी का प्रधानमंत्री जो है मंदिर का उद्घाटन करने जा रहा है।
ये पहले हिंदू मुसलमान करते थे, भारत पाकिस्तान मंदिर मस्जिद, ये सब कहते थे कि हिंदू खतरे में है।
हम्म,
ना हिंदू खतरे में है, ना मुसलमान खतरे में है। दरअसल आरएसएस और बीजेपी की अस्मिता खतरे में पड़ गई है। मैं दावे के साथ आपके चैनल के मार्फत कह देना चाहता हूं कि अगर अर्धनिर्मित मंदिर का में प्राण प्रतिष्ठा करने की कोशिश की गई, अगर होता है तो इस देश को दैविक आपदाओं से कोई रोक नहीं पाएगा भोगने से।
हम्म, हम्म। जी, पार्लियामेंट थाने में जब आप गए थे वहां पर एसएचओ ने कहा कि जहां पर आपकी भावनाएं आहत हुई है वहां पर जाइए, क्या मतलब है इसका?
भाई क्या करे बेचारा, अपनी नौकरी बचा रहा है।
हाँ।
भाई वो नौकरी चली जाएगी, बीबी बच्चों का पेट कैसे भरेगा?
हम्म,
ये सच्चो भी मजबूर है।
हम्म, हम्म,
यहाँ जस्टिस लोया कोई बनना चाहता है। मुझे एक चीज बता दीजिए, इस देश में अकेला बंदा पंडित राहुल गांधी दौड़ रहे हैं।
हम्म,
हेमंत विश्व शर्मा वहां का मुख्यमंत्री कह रहा है इस रोड से नहीं जाएंगे, दूसरी रोड बना लें, नहीं तो मैं इनके खिलाफ एफआईआर कर दूंगा, पुलिस प्रोटेक्शन फोर्स नहीं दूंगा यहाँ अपने प्रदेश में।
हम्म,
तो ये सब तो नीचता पर उतारू हो गए। देखिए, देश का प्रधानमंत्री
हम्म,
किसी का सगा नहीं है, ये आसाराम के शिष्य हैं। मोहन भागवत ये ओरिजिनली ब्राह्मण है ही नहीं, इनको सनातन धर्म से कुछ दूर दूर तक लेना देना नहीं है।
हम्म। तो मतलब आप कह रहे हैं कि राम भद्राचार्य मोदी के करीबी हैं, इसीलिए पुलिस वालों ने एफआईआर नहीं करी।
नहीं, कार्रवाई नहीं करेंगे।
हाँ।
हाँ, जब जान लीजिए कि फर्जू फर्जी शंकराचार्य, फर्जी साधु महात्मा राजनीति करने लगे तो उस देश का पतन निश्चित होता है।
हम्म,
और मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं, इस देश का तो जो पतन हो रहा हो ही रहा है,
हम्म।
और इस देश में क्या-क्या होने जा रहा है, तमाम धर्म लुप्त होने के कागार पे है।
बीजे बीजेपी तो तमाम दावे करती है, वो आ, आगे भी बढ़ा रही है, एससी एसटी और ओबीसी के समुदाय के मुख्यमंत्री तक पहुंचा रही है।
क्योंकि
आप कह रहे हैं वो उन्हीं के खिलाफ है।
जो संघी मानसिकता के हिंदू हैं उनको पहुंचा रही है।
हम्म,
आपने जय शाह को कभी देखा है किसी आंदोलन में? बिल्कुल नहीं देखा होगा।
हम्म।
किसी भी राजनाथ सिंह के बेटे को किसी आंदोलन में देखा है आपने? नहीं देखा होगा।
हम्म।
ये दूसरे को प्रोग्राम सेट करके धर्म के नाम पर, धर्म की अफीम चटा करके और गरीब जो होते हैं उनको बरगला के लाते हैं, उनको आगे करके मरवा देते हैं।
हम्म।
सबसे ज्यादा बीजेपी की सरकार में अगर किसी की हत्या हुई है तो ब्राह्मणों की हत्याएं हुई हैं।
हम्म।
तो जान लीजिए कि भाजपा और आरएसएस अपराधियों का गिरोह है, जिसके सरगना नरेंद्र मोदी हैं, मोहन भागवत।
हम्म। हम्म। तो अब जो दलितों को कहा जा रहा है कि जहां आपकी भावनाएं आहत हुई है वहीं जाइए, एफआईआर करवाइए, क्या करेंगे आगे, आपका कदम क्या होगा?
अगला कदम हम हाई कोर्ट में रिट दाखिल करेंगे, जनहित याचिका दाखिल करेंगे, इनके ऊपर एफआईआर हो और एससी एसटी के तहत कार्रवाई हो राम भद्राचार्य के ऊपर।
हम्म। आ, लगता है उम्मीद है कि कार्रवाई होगी?
न्यायालय से उम्मीद तो बनी है।
हम्म।
हाँ,
आप गए थे कंप्लेन लेकर पुलिस के पास, क्या कहा पुलिस ने और क्या कुछ हुआ वहां पे?
देखिए, हम लोग ये सोच रहे थे कि जो राम भद्राचार्य जी ने बोला है, हमें और नीच इस तरह के हमारे जो है समाज को इस तरह बोला गया है, तो हम सोच रहे थे कि भाई ये जो है सुप्रीम कोर्ट इस पर स्वयं ऑटो लेगा।
हम्म।
जब स्वयं सुप्रीम कोर्ट ने आज तक स्वयं ऑटो नहीं लिया तो हम पार्लियामेंट स्ट्रीट थाने में गए और वहाँ पे हमने एसएचओ के सामने अपनी तहरीर जाकर रख दी, तो उन्होंने हमारी तहरीर को लेने से इनकार कर दिया।
हम्म। हम्म, क्या कहा?
उन्होंने कहा कि ये जो है जहाँ आपकी भावना आपकी जो आहत हुई हैं, आप वहीं जा कर के ये, ये एप्लीकेशन दीजिए, कंप्लेंट करिए।
कंप्लेन कीजिए। हाँ।
तो बताइए, ऐसी स्थिति में हम लोग संविधान के मानने वाले लोग, हमसे ज़्यादा बता दीजिए इस यहाँ पे भारत में जो संविधान को कौन ज़्यादा मानता है?
हम्म। हम्म।
जो दलित समाज है वो संविधान की कॉपियाँ लेकर घूमता है और सबसे ज़्यादा संविधान को मानता है। हम कहाँ जाएं? ये समाज जब हमें थाने से न्याय नहीं मिलेगा, पुलिस से न्याय नहीं मिलेगा, तो हम कहाँ जाएं?
क्यों नहीं मिला, क्यों अ, इनकार कर दिया गया लेने से, क्या वजह हो?
मैंने यही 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 तो हम जानना चाहते हैं कि एसएचओ ने हमारी एप्लीकेशन लेने से क्यों मना कर दिया, जबकि जीरो एफआईआर के लिए वो कहा जाता है, जो लॉ है कि आप कहीं पे भी एप्लीकेशन दे सकते हैं और उस पर जो है कार्रवाई होगी, लेकिन हमारी एप्लीकेशन लेने से मना कर दिया।
हाँ। हम्म। हम्म। क्या महसूस हुआ फिर आपको, क्या लगा उस टाइम? जब
देखिए, मैं तो ये देख रहा हूँ कि हमें अब यहाँ पे भारत में जो है ना न्याय की उम्मीद बहुत कम रह गई है और फिर एक ही उम्मीद है कि अब कोर्ट में जाएं, ये इससे ज़्यादा हमें कुछ लग नहीं रहा।
हम्म। हम्म। क्या कहेंगे, सरकार दलित विरोधी हो गई है?
ये सरकार दलित विरोधी हो गई है और सनातन धर्म संस्कृति विरोधी हो गई है, उसको नष्ट करना चाह रही है।
हम्म।
नहीं तो इस दलित को न्याय नहीं मिलता, दलित समाज को न्याय नहीं मिलना चाहिए। ये भी इसी देश के नागरिक हैं।
राम भद्राचार्य कोर्ट के मालिक है, कोर्ट के ये भी मालिक हैं। सबसे ज्यादा संख्या दलित समाज की आती है और दलित समाज के बिना इस देश में किसी की सरकार नहीं चल सकती है।
हम्म।
संविधान के अनुसार इस देश में काम नहीं हो रहा।
हम्म।
ये मनुवादी व्यवस्था वाले लोग हैं, संघी मानसिकता वाले, संघी मानसिकता का वो मठाधीश है।
हम्म। हम्म।
आज जो मोदी कहते हैं वही करता है। तो मेरे कहने का
अरे राम भद्राचार्य जगत गुरु बोलते हैं अपने आप को, तमाम लोग उनको फॉलो करते हैं।
अरे भाई, आसाराम को भी फॉलो करते थे, कुछ दिन बाद ये भी जब जेल जाएगा आसाराम के तरफ से आजीवन कारावास होगा।
हम्म। पद्म विभूषण मिला हुआ है और उन्हें।
अरे पद्म विभूषण जानते हैं कहाँ मिला है?
हम्म।
इसी तरीके से कुकर्म किए होंगे। मेरे कहने का है कि ये तो अंधा, इस जन्म में तो अंधा ही बेकर है, ईश्वर ने दंड दिया है, इसको नहीं दिखाई दे रहा है धर्म की आड़ में छुप करके।
हम्म।
अगले जन्म में कुकुर पैदा होगा, कुकुर, हाँ हाँ हाँ, कुकुर पैदा होगा। ये जान लीजिए बददुआएं हम लोगों की आई लगेगी। हम लोग इतने आहत हैं, ये हमारे मित्र हैं और इनके साथ इस तरह से होगा।
हम्म।
मैं ब्राह्मण हूं, हमारे सनातन धर्म में वसुधैव कुटुंबों का नारा है। हमें समाज के सब तबकों के साथ मिलकर रहना चाहिए और इस तरह से अपमानित करेगा ये।
साफ चेहरे पे दिख रहा है, आंखों में आंसू है और चेहरे पर जो है दर्द आप देख सकते हैं। क्या आपको अ, उम्मीद है कोर्ट से मिल जाएगी आपको न्याय?
देखिए, हम, मैंने पहले बताया, हम संविधान के मानने वाले लोग हैं।
हम्म।
कोर्ट तो हम जाएंगे, न्याय मिले या ना मिले, लेकिन जब तक न्याय नहीं मिलेगा हम लड़ते रहेंगे।
हम्म। हम्म। सरकार का दबाव होगा ऊपर से पुलिस के ऊपर की कंप्लेन नहीं लेनी है उनके खिलाफ कोई भी?
हाँ, ऐसा हो सकता है। मेरे को कई लोगों ने बोला कि ये एप्लीकेशन आपकी ली नहीं जाएगी।
पहले ही बोल दिया था।
मेरे को कई लोगों ने बोला कि एप्लीकेशन नहीं ली जाएगी।
हम्म।
मैंने क्यों नहीं ली जाएगी?
हम्म।
बोला कि ये मोदी जी के करीबी हैं। मेरी हिम्मत नहीं हुई कि कौन से मोदी जी के करीबी हैं ये, मैं क्या पूछूं कौन से मोदी जी के करीबी हैं।
लगातार जो है और ये एससी एसटी के ऊपर जो और ओबीसी का अपमान करने का जो ट्रेंड चला हुआ है उसमें लगातार एक के बाद एक कोई ना कोई आगे बढ़ता जा रहा है। और राम भद्राचार्य ने जिस तरीके से बयान दिया और उसके बाद अब पार्लियामेंट्री थाने में जाकर कंप्लेन दर्ज कराने के बाद भी अगर एसएचओ मना कर देता है और ये कहता है कि आपकी भावनाएं जहां आहत हुई है वहां जाइए, तो क्या पूरे भारत से लोग उत्तर प्रदेश पहुंचेंगे कंप्लेन करवाने के लिए? ये कैसा मतलब कैसी चीजें हैं और क्या ये अब पुलिस प्रशासन जो है वो पांव की पीछे खींचने लगी है? क्या है इसकी वजह? यही है कि राम भद्राचार्य मोदी के करीबी हैं, इस वजह से पुलिस वालों पर दबाव है कि उनके खिलाफ कोई भी कंप्लेन नहीं लेनी है और वो जो मर्जी वो कहेंगे, लेकिन कोई भी उनके खिलाफ कंप्लेन दर्ज कराएगा तो कंप्लेन वापस कर दी जाएगी। और तस्वीरें हम अपने हमने आपको दिखाई कि कैसे वो उस इंसान के आंखों में आंसू थे।
और वो रो रहे हैं कि आखिर हम कहाँ जाएं न्याय पाने के लिए, क्योंकि कंप्लेन हमारी ली नहीं जा रही है। हम कहाँ जाएं? हम पार्लियामेंट्री थाने में आए थे जहाँ पर सब आते हैं अपनी न्याय की गुहार के लेके और एफआईआर की मांग के साथ जो है वहां पर पहुंचे थे, क्योंकि उनकी भावनाएं आहत हुई है, पूरे समाज की भावनाएं आहत हुई है और उनको वापस भेज दिया गया है। कहा गया है कि जहां आपकी भावनाएं वहां आहत हुई है वहीं जाइए। पुलिस के ऊपर प्रेशर है, वो कंप्लेन नहीं ले रहे हैं। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को Subscribe करने के लिए रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।